नमस्का दोस्तो मेरा नाम है सुनील और आप देख रहें अपना लोग प्री यूटीब चैनल जिसता नमस्ट सुनील जस्वाल वीविलोफाइल दोस्तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उस एस्प्रेंट्स की जो गौर्रमेंट जोब की त्यारी करते हैं दोस्तो यहा यहां पर इन शब्दों के मादम से मैं अपनी फीलिंग करने वाला हूँ और मैंने जहां तक अबजर्ब के आद्व करके देखा है उनको मैंने के स्क्रिप्ट मिछसरा सी अपनी टरफ से दोस्तों और आपको नपको लगता है तो अप लोग भी कुछ अपनी तरफ लिखी है मैं इनको read करूँगा क्योंकि मैंने इसे पूरी feeling के साथ लिखा हुआ है बड़ती शिक्षित बिरोजगारी बरतमान समय में सबसे बड़े चुनोती है दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा आज कल minimum जो qualification वो graduation हो चुकी है और जो हमारी education है वो दोस्तों job oriented नहीं ह इसमें ना केबल दोस्तों बारती यूबा बलकि बारत देश की प्रग्रती में भी नुकसान हो रहा है अगर आप लोग देखेंगे अगर youth यूब प्रग्रेस करेगा तो automatically उस देश में प्रग्रेस होगी दोस्तों government job की त्यारी करने वाले अधितर लोग जो होते हैं वो middle class की त्यारी करना जो स्टार करता है इसके लिए आजकल online और offline मादियम से मार्कदेशन प्रापत करता है दोस्तों यहां पर आगला आप लोग देखें तो जो government job की त्यारी करते हैं वो के business man के बेटे जो वो अमीर लोग जो त्यारी नहीं करते हैं इसमें lower middle class और middle class के लोग ही इच्छाओं को मारकर खुद पर control करके दोस्तों त्यारी करना start कर देता है कि उसे लगता है जैसे बहुत सारे आगर आप लोग इस समय देखें तो बहुत सारी चीजी आपको जो वो अट्रैक्ट करती है चाहे वो functions हो चाहे वो कहीं न कहीं कुछ न कुछ ऐसे मोंडर इंज coaching help लेता है लेकिन दूस्तों कोचिंग करने जाता है तो coaching के अगर आप लोग देखें तो बहुत बढ़ी fees होती है बहुत जड़ा fees होती है लेकिन फिर भी coaching की fees बरता है तो उसकी जो गर की स्थिति होती है वह कहिना कि कमजौर हो जाती है क्योंकि उसके पास उतने पैसे नह लगता है कि जब government job लग जाएगी तो इसके घर के हालाided अच्छे हो जएगे फिर बहुत अच्छे त्रीक से महनत भी करता है hardware करता है और त्रिकस के त्यारी करता है उसके बाद मैं प्रिक्षा का form वरता है उसके बाद उसकी exam date भी आ जाती है उसका प्रिक्षा के अंदर उसके गर से काफी दूर होता है आप लोगों ने देखा होगा जब आपके लोगों के exam center आते हैं तो वो कहीं गर से दूर होते हैं तो आप पो traveling करने पड़ती है बहाँ पर जाके आप लोगों को room लेना पड़ता है या कहीं पर रहने के लिए परबंद करना पड़ता है इसके लिए भी दोस्तों आप लोगों को पैसे चाहिए होते हैं और मैं उस experiment की बात करना जिसके पास पैसे की कमी है जिसके घर के हलात बिल्कुल खराब है वो फिर भी government job के द्यारी करता है और exam form बरता है exam form बरने के बाद दोस्तों जब वो exam center में जाता है तो एक दिन उसे पहले जाना पड़ता है अगर वो उसी दिन भी जाता है तो काफी दूर होने के बसे वो time पर नहीं पहुँच पाता है तो वो कोशिश करता है कि एक दिन पहले जाए लेकिन जैसे वो पहले जाता है उसे खाने का परबंद करना पड़ता है वहां रहने का परबंद करना पड़ता है तो इसकी बसे उसके घर के खलाद ठीक नहा होने के बसे दोस्तों वो पैसे जो उधार ले ले लेता है इसे लगता है और उसे लगता है कि इस वार इसकी गोशो को बहुत खुश होते हैं उसकी लेकिन इसी बीच सबसे बड़ा एक नया मोटicação सामने निकल ट्यार किया है, उसने इतनी महनत किया है दिन रात अपने आपको त्यार किया है दोस्तों कस्सिस्टन्ट करासने किया है गॉर्मेंन जोब लग जाएगी लेकिन पेपर लिइक के मामले में लीजा। वह hasn't इसमें ये नहीं के खातिर अपने इमान भीज़ देते हैं बैस सिर्फ अपना ही फाइदा देखते हैं उनको इससे कोई फरक नहीं पड़ता है कि इससे क्या नुकसान होगा गौर्रमेंट जॉब की दोफ्तों त्यारी करने वाले कुछ अभियर्थियों कि बास इतने भी पैसे नहीं होते हैं क कुछ किताब भी खरी सके जिससे उनको सफलता मिल सकती है लेकिन फिर भी पेपर लिक करने वाले इन बातों को नहीं समझ सकते हैं उनको इस बात से फरक ही नहीं पड़ता है कि पेपर लिक होने से किसी एस्प्रेंट्स को कितना दख्का लगेगा चाहिए वो शारेडिक तो पता ही नहीं चलता है इससे बहुत मानसिक और शारेडिक के रूफ से इतना प्रतारित हो जाता है कि अपने रिष्टेदारों के साथ और लोगों के साथ मिलना बिलकुल बंद कर देता है क्योंकि उसे लोगों के ताने सुनने पड़ते हैं वो इस चीज के लिए मजबूर ह रूफ हो जाता है क्योंकि हर को असे पूछता कि आजकल क्या कर रही हूं जब हrin प्रश्ण पूछा जाता है कि आजकल क्या कर रहे हैं तो उसके पास अंसर नहीं होता है तो वो सोचता है कि जब बीरूर्मंट जोब के त्यारीं इ 합니다 ताके त्यारी कर लेगा तो सब कुछ ठीक हो जाएगा लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता है जब पेपर लीग हो जाते हैं उसकी सारी महनत खराब हो जाती है उसे उसमें कुछ भी समझ में नहीं आता है कि वो क्या करे गौर्मेंट जोब की विवस्था और पेपर लीग के मामल और जब दोस्तों वो government job के त्यारी करता है तो उसे त्यारी करते करते हैं दो साल, तिन साल, पांच साल भी हो जाते हैं उसका समय बरबाद हो जाता है जितना समय उसने government job में लगाया है अगर वो इतना समय किसी दूसरी field में लगाता तो शायद उसमें वो master हो जाता है लेकिन फिर भी बहुत सोचता है कि government job लग जाएगी तो उसे बहुत ही अच्छा job उसकी स्कीति हो जाएगी हर अव्यार्थी यही चाहता है कि जिस प्रकार से भारत के चुनाप समय पर हो जाते हैं उसी प्रकार से government job की प्रिक्षा में समय पर हो जाएए दोस्तों आप लोगों ने द साइम पर रिजल्ट आता है सब कुछ होता है और फिर government बन जाती है लेकिन दोस्तों government job की बात करेंगे तो फिर ऐसा नहीं होता है उसमें बहुत परकार की अव्यवस्ता पाई आती है दोस्तों इस प्रोसेस में जब government job की त्यारी करता है और पेपर से लेके जोएनी तक का समय वो चाता है कि वो कम से कम लगे लेकिन आप लोगों ने देखा होगा कि जब आप गवर्मेंट जोब की त्यारी करते हैं पेपर वरने से लेके जुआइनी तक का समय एक साल ज़े दो साल का लग जाता है तो इसे भी उसे मानसिक तोर पर टोर्चर होना पड़ता है लेकिन पेपर लीक करने बाले और व्रस्ट आचरन करने बालों के खिलाब भी कड़ी कारवाई होनी चाहिए यह हर एस्प्रेंट चाहता है कि कोई भी पेपर लीक ना हो लेकिन जो पेपर लीक करते हैं उनके उपर कड़ी से कड़ी कारवाई करनी चाहिए जिन होने वरस्ट आच्रन किया है जिनको ये समझ जी नहीं है कि इसका नुक्सान क्या होगा उनके अपर कारवाही की जाने चाहिए जब वो खुद एस्प्रेंट थे जब उनके खुद गौर्रमेंट जोब की त्यारी की थी तो वो उस समय सोचते थे कि ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए पेपर में कोई अव्यवस्था नहीं होने चाहिए लेकिन जब वो जैसे ही गौर्रमेंट जोब में पहुंच जाते हैं तो फिर वो उन सारी चीज़ों को भूल जाते हैं उनके लिए सिर्फ पैसा ही सबसे बड़ी चीज़ हो जाती है तो इसके लिए क्या करना चाहिए इसके लिए एक ऐसी सब्तंतर संस्ता होने चाहिए जो पेपर करवाने से लेकर गौर्रमेंट जोब की जोईनी तक पूरी देख देख रहे दोस्तों जैसे हमारे कमिशन होते हैं मैं जैसे हिमाचल की बात करूँगा हिमाचल में दोस्तों जैसे तरह से HPSSE था हिमाचल पदेश पब्लिक सर्विस कमिशन है दोस्तों इसके मादिम से जो पेपर करवा जाते हैं इनके इलावा कोई एक ऐसी संस्ता होनी चाहिए जो सिर्फ इनका goosebumps करें वेपर ठीक त्रिके से हो रहे हैं results सही समय पे हो रहे हैं कोई गड़बडी तो नहीं हो रही है अगर कोई गड़बडी हो रही है तो उसके उपर-action होना चाहिए immediate action होना चाहिए अव्यर्थियों की समस्यां और प्रशानियों का हल निकालना चाहिए बहुत सारे बच्चे जो अब प्रशान हो जाते हैं चाहे वो exam center से related चीज़ें हो जा किसी भी प्रकार की को चीज़ें हो कुछ toll free number जो उपलब्द करवाने चाहिए अगर आप लोग देखेंगे तो HPSC ऐसा था कि जब कोई भी esperant phone लगाता था तो वो उठाते नहीं थे उनके कुछ issue होते थे वो phone के मादम से complete हो सते थे लेकिन उनको person नहीं बहाँ पर जाके wizard करना पड़ता था तो इसलिए कुछ toll free number होने चाहिए जिनके मादम से बच्चों को phone करके उनका solution जो पर प्रवाइड करवाया जा सके ताकि उनका समय बरबाद न हो exam schedule नीची तो होने चाहिए जिस तरह से IS और HS का schedule नीची तो होता है इस तरह से चाहे class 3 हो चाहे class 4 हो exam के schedule होना चाहिए कि paper कब होगा, कब तक इसका result आएगा, कब तक इसकी joining होगी अब यह अर्थियों के सुजाबों के लिए column रखना चाहिए दोस्तों यहाँ पे कुछ aspirants के विचार होते हैं, कुछ सुजाब होते हैं जो बहुत ज़दे valuable होते हैं लेकिन उनको value नहीं दियाती है तो इसके लिए उनके सुजाबों के लिए कुछ column होने चाहिए देश की प्रग्रत्ती के लिए बच्चों के बविशे के साथ जूड़ी हुई इसलिए बच्चों के बविशे के साथ खिलवान ना किये जाए दोस्तों यहां पर अगर आप लोग देखेंगे तो हर बच्चा जो वो देश का बविशे बनाने में अपना पूरा सहयोग देख सता है लेकिन जब उसे manically तोर पर और physical तोर पर torture किये जाता है तो फिर वो देश की progress के बारे में कभी भी नहीं सोचता है वो खुद की progress के बारे में सोचता है लेकिन जब उसकी खुद की progress भी नहीं हो पाती है तो वो कहीं न कहीं समा से अलग हो जाता है तो एक अव्यर्तिवस इतना ही चाता है कि समय समय पर government job और निकले उनका process अच्छे से हो जाए इमानदारी के साथ उनी बच्चों का selection हो जो बच्चे deserve करते हैं और इस process में किसी भी परकार की को गड़बड़ी ना हो पेपर ली के मामले ना हो एक बेवस्ता के मादम से ही जो exam job और conduct करवाई जाएं तो दोस्तों ये मेरा आज के कुछ शब्द थे जो मैंने आपके सामने पेश की हैं मुझे उम्मीद है कि ये जो शब्द होंगे जी आपको समझ में ही नहीं बिल्कुल आपको ये reality भी महसूस होगी और फिर बेकर आपके मन में कोई question हो दोस्तों तो comment box में यू टाइब करें दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप अपनी recommend box में यू बताएं आप लोगों नहीं यतना समय दिया आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू वैनमच दिल से